चलिए फ्रेंड्स, हम लोग अपनी वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। ये वीडियो काफ़ी लंबी हो गई थी, इसलिए मैंने थ्री पार्ट्स में से डिवाइड कर दिया है। अब इसमें हम लोग देखेंगे लेसन फाइव, जिसमें वाटर के बारे में यानी कि जल के बारे में बताया गया है। इसमें ये चैप्टर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें बताया गया जो हमारा जल है वो तीनों रूपों में रहता है, जैसे कि गैसीय रूप में भी रहता है, वो तरल रूप में भी रहता है और ठोस रूप में रहता है। जैसे जल के रूप में तो वो तरल अवस्था में होता है, जो गैस के अवस्था में होता है तब उस टाइम वो वाटर वेपर होता है, और जब वो बर्फ़ के रूप में होता है तब उस टाइम वो ठोस रूप में होता है। ओके, और मैं एक एग्जांपल आपको दूं, अगर हमारी पृथ्वी पर मान लेते हैं अगर सौ लीटर जल है तो हमारी पृथ्वी पर सौ लीटर ही जल रहता है, ये कम ज़्यादा नहीं होता है। ओके, केवल इसका स्वरूप परिवर्तन होता रहता है, यानी कि ये तीनों रूपों में चक्रीय रूप से चलता रहता है। साथ में हम लोग कहते हैं कि जल को ज़्यादा बर्बाद ना करो, जल को ख़त्म ना करो। तो दोस्तों जल को ख़त्म करने की बात नहीं की जाती है, बल्कि जो स्वच्छ जल होता है उसको नष्ट ना करें। ओके, बल्कि जल तो उतना ही रहता है हमारी पृथ्वी पर, आप कितना भी उसको खर्च कर लीजिए, कितना भी निकाल लीजिए, लेकिन हमारी पृथ्वी पर जो अलवणीय जल है जिसका हम यूज़ करते हैं वो कम है दोस्तों। अभी आप देखेंगे तो इसमें परसेंटेज भी दिखाया गया है, वो भी मैं अभी दिखाऊंगा। ओके, अब अब देखिए यहाँ पर एक जल चक्र का एक डायग्राम दिखाया गया है, यहाँ से आप इसके डेफिनेशन भी देख सकते हैं। जल चक्र किसे कहते हैं ये भी आपको समझ में आ जाएगा। जब दोस्तों जो जो भी जल राशि हो, कोई भी जल राशि हो, उसका जब तापमान बढ़ता है, जब उसका टेम्परेचर बढ़ेगा तो जल होगा वो बाष्प के रूप में बदल जाएगा। ओके, जब वो बाष्प के रूप में बदलेगा तो वो ऊपर जाएगा। ओके, अब इसी के लिए जब यही प्रक्रिया, जब जल होता है वो बाष्प में बदलकर ऊपर जाता है तो इसी प्रक्रिया को बाष्पीकरण की प्रक्रिया कहते हैं। ओके, तब ये बाष्पीकरण के द्वारा जल है वो ऊपर जाएगा और बाद में ऊपर जा कर के संघनन की प्रक्रिया होगी और इसमें बादलों का निर्माण होगा। जब ये संघनन की प्रक्रिया होगी तो दोस्तों जो वाटर वेपर है, जो जल बाष्प है, वो जल या हिम के रूप में दोबारा से कहाँ आ जाएगी दोस्तों, पृथ्वी पर आ जाएगी। ओके, हिम के रूप में या जल के रूप में पुनः वो पृथ्वी पर आएगी। अब ये पृथ्वी पर आएगी, फिर पुनः ये महाद्वीपों से नदियों के माध्यम से जो जल होगा दोस्तों वो फिर से कहाँ आ जाएगा, समुद्र में आ जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक देखिए जो जल है उसका एक रोटेशन चल रहा है ना दोस्तों, एक एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित हो रहा है, इसीलिए इसे जल चक्र का नाम दे दिया गया। तो जल चक्र किसे कहते हैं, जब जल होता है दोस्तों, जल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होता रहता है तो इसी को जल चक्र कहते हैं। इसी तरह यहाँ पर ये जो आप पैराग्राफ देखेंगे इसमें बताया गया है शायद जो आज जो जल है जो भारत में बह रहा है, शायद वो कुछ शताब्दियों पहले या कुछ सालों पहले वो अमेजन बेसिन में या फिर और कहीं किसी भी देश में बहता हो। ओके, क्योंकि जल है वो एक जगह से दूसरी जगह ज़्यादा रहता है, गैसीय रूप में भी, नदियों के माध्यम से, समुद्र के माध्यम से, बहुत रूप में। ओके, अभी हम लोग देखेंगे कि जल का स्थानांतरण कैसे कैसे होता है।
अब देखिए इसमें बताया गया बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कि जो जल होता है वो दो रूपों में हो सकता है, एक जो अलवणीय जल, दूसरा लवणीय जल। ओके, जो अलवणीय जल होता है इसी का हम यूज़ करते हैं और एक कम मात्रा में पाया जाता है, इसीलिए हम लोग कहते हैं जल को हमें बर्बाद नहीं करना चाहिए। और अलवणीय जल का जो मुख्य स्रोत है वो कौन कौन सा है इसमें दोस्तों, नदी, ताल और सोते, हिमनद। इसके अला-, अलावा दोस्तों इसमें नहीं दिया रखा है वो है हम लोग जिसका यूज़ करते हैं जो ग्राउंड वाटर होता है दोस्तों, भूमिगत जल जिसको बोलते हैं हिंदी में, तो उसमें भी अलवणीय जल पाया जाता है। ओके, और जो लवणीय जल है ये खारा होता है, इसमें लवणता ज़्यादा होती है और ये कहाँ पाया जाता है, ये महासागरों में और सागरों में आपको देखने को मिलेगा। इसके साथ में जो खारे पानी की झीलें होती हैं वहाँ भी आपको लवणीय जल देखने को मिलेगा। इसमें नमक की मात्रा ज़्यादा होती है, सोडियम क्लोराइड आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। ओके, अब देखिए इसमें बहुत सी चीज़ें बताई गई हैं। और जो मैंने दोस्तों कल आपको एक टास्क दिया था जब हमारी सिक्स क्लास की NCERT थी, तब मैंने उसमें से पूछा था कि हमारे जो पृथ्वी है उस पर कितने सारे महाद्वीप पाए जाते हैं और एक महाद्वीप उसमें नया जुड़ गया है उसके बारे में तो मैं बता देता हूँ। ओके, तो सबसे बड़ा महाद्वीप है दोस्तों वो एशिया है, तो एशिया को नंबर वन यहाँ पर आप लिख लीजिए, सबसे बड़ा एशिया है। फिर दूसरे नंबर पे अफ्रीका आता है, तीसरे नंबर पर उत्तरी अमेरिका और चौथे नंबर पे ये दक्षिणी अमेरिका है। फिर इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा नीचे अंटार्कटिका। ओके, फिर आपको ऊपर देखने को मिलेगा फिर यूरोप सिक्स नंबर पर और सेवन नंबर पर ऑस्ट्रेलिया है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, 2017 में एक नया महाद्वीप खो-, खोजा गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं उसकी कुछ लोकेशन आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगी। ओके, यहाँ पर मैं आपको बनाकर दिखा देता हूँ, कुछ इस तरह से वो देखने को मिलेगी, जिसका नाम है जीलैंडिया। ओके, आप लोग ये नोट कर लीजिए। और अब ये आठवां महाद्वीप है। अभी तक सात महाद्वीप थे लेकिन अब आठ, आठवां महाद्वीप है। और ये छोटा मोटा नहीं है दोस्तों, ये काफ़ी बड़ा है। और ये समुद्र के नीचे, समुद्र के नीचे नहीं है लेकिन जो समुद्र का जल है उसमें पाया जाता है। ओके, यानी कि ये डूबा हुआ है, थोड़ी गहराई में ये पाया जाता है, लेकिन ये काफ़ी बड़ा है। जैसे हमारा भारत है दोस्तों, आप लोग जानते होंगे अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा, हमारे भारत का जो क्षेत्रफल है वो लगभग में बत्तीस लाख वर्ग किलोमीटर है। ओके, और इसका जो क्षेत्रफल है दोस्तों जीलैंडिया का, तो ये लगभग में पचास लाख वर्ग किलोमीटर है। ओके, कितना? पचास लाख वर्ग किलोमीटर, यानी कि हमारा भारत जितना बड़ा है उससे भी बड़ा ये महाद्वीप है। और अगर हम ऑस्ट्रेलिया की बात करें दोस्तों तो ये लगभग में सत्तर लाख वर्ग किलोमीटर है दोस्तों, यानी कि ये जो ऑस्ट्रेलिया है दोस्तों उससे थोड़ा सा ही छोटा है, यानी कि ये काफ़ी बड़ा महाद्वीप है। अभी तक दोस्तों इस पर रिसर्च चल रही थी 2017 में कहा गया था एक महाद्वीप है, लेकिन उस टाइम इसमें माना गया था कि ये महाद्वीप है, ये समुद्र के अंदर दब गया है। लेकिन अब नई अभी नई रिसर्च हुई है अभी हाल ही में, कुछ ही महीने पहले, अब कहा गया है नहीं ये जो महाद्वीप है उसकी सटीक लोकेशन, उसकी मैपिंग सब कुछ की जा चुकी है और माना जा चुका है कि हाँ ये एक महाद्वीप है जिस पर न्यूजीलैंड आपको देखने को मिलेगा और बहुत सारे इसमें द्वीप हैं दोस्तों। ओके, तो आपको इतनी सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई। और देखिए यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट दे रखी हैं, जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सभी महाद्वीपों पर जो भी इम्पोर्टेंट नदियाँ हैं उनके बारे में बताया गया है। जैसे इसमें अमेजन नदी, और दोस्तों अमेजन नदी है वो विश्व का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र बनाती है। अपवाह तंत्र किसे कहते हैं वो भी मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। जैसे मान लेते हैं एक ये मुख्य नदी है, ओके, रेड कलर से मैं आपको ये मुख्य नदी दिखा रहा हूँ। अब इसमें से छोटी छोटी दोस्तों सहायक नदियाँ होती हैं जिनको ट्रिब्यूटरीज बोलते हैं, ये भी मिलती होंगी दोस्तों इस तरह से। ओके, अब आप देख सकते हैं इसमें ये सहायक नदियाँ हैं, ये कुछ इस तरह से इसमें मिली हुई हैं। ओके, आप यहाँ पर आप एक इम्पॉर्टेंट चीज़ देखिए कि जो इतना बड़ा क्षेत्र है दोस्तों, सॉरी ये इतना बड़ा क्षेत्र है दोस्तों, इसी को अपवाह तंत्र का बोलते हैं। यानी कि जो मुख्य नदी होती है और सहायक नदी होती है उनके द्वारा जितना भी क्षेत्र घेरा जाता है या सिंचित क्षेत्र होता है उसी को उस नदी का अपवाह तंत्र बोलते हैं। तो अमेजन बेसिन है दोस्तों, अमेजन नदी है उसका विश्व में सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है। अब देखिए इसी तरह आप ऊपर देख देख सकते हैं मिसिसिपी है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नदी है उत्तरी अमेरिका की। इसी तरह आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑरेंज रिवर है, ये अफ्रीका की काफ़ी इंपॉर्टेंट रिवर है। और कॉन्गो इधर आप देख सकते हैं। इसी इसी तरह जो नाइजर रिवर है ये भी अफ्रीका की। इसी तरह दोस्तों आप लोग देख सकते हैं अफ्रीका की जो सबसे महत्वपूर्ण और विश्व की सबसे लंबी जो नदी है वो नील नदी है। ओके, इसी तरह अगर हम लोग एशिया की बात करें तो एशिया की सबसे लंबी नदी हुआंग हो आप देख सकते हैं, और अन्य दो महत्वपूर्ण नदियां हैं जो हैं ब्रह्मपुत्र और गंगा। गंगा का अधिकांशतः संबंध भारत से ही है, लेकिन ब्रह्मपुत्र है इसका संबंध दोस्तों चीन और भारत दोनों से है। ओके, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इसमें देखते हैं क्या क्या है। और जो मैपिंग का दोस्तों आप टेंशन ना लीजिए, क्योंकि मैंने बताया था मैं डेली आपसे 10 से 15 लोकेशन पूछा करूंगा और उसके बाद में बताया करूंगा। और जब हमारा लगभग में 100 से 150 जो लोकेशन है वो कवर हो जाएंगी, फिर मैं आपको अरेंज करके पढ़ाऊँगा कि कैसे आपको याद करना है। ओके, तो आप मैपिंग की टेंशन बिल्कुल ना लीजिए। अब देखिए जो इसमें बताया गया है जल का वितरण, ओके, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और देखिए मैं बताता हूँ इससे कैसे क्वेश्चन आते हैं।
अब देखिए इसमें बताया गया जो महासागर है दोस्तों, महासागरों में सबसे ज़्यादा जल पाया जाता है और हमने पहले भी देखा है जो महासागर है उसमें लवणीय जल पाया जाता है। और अगर हम इसमें परसेंटेज की बात करें तो 97.3% से ज़्यादा या इतना इसमें जल पाया जाता है। ओके, इसके अलावा
जो बर्फ़ छत्रक है इसके रूप में जो जल है दोस्तों वो लगभग में दो परसेंट के करीब में पाया जाता है। और जो ग्राउंड वाटर है जिसे हम हिंदी में भूमिगत जल बोलते हैं, ये लगभग में zero point six eight percent. देखिए भूमिगत जल काफ़ी कम है, इसीलिए कहा जाता है कि इसका मिसयूज़ कम करना चाहिए और इसके संरक्षण की बात की जाती है। जो भी हम दोस्तों अधिकांशतः हम लोग जो घर में यूज़ करते हैं, जो घरेलू उपयोग करते हैं, वो भूमिगत जल का ही उपयोग करते हैं। साथ में अब हम एग्रीकल्चर सेक्टर में और इंडस्ट्रियल सेक्टर में भी इसका बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाने लगा है, इसीलिए जो भूमिगत जल है उसके स्तर में कमी आ रही है। अगर हम झीलों की बात करें तो पहले हम अलवणीय झीलों की बात करते हैं तो इसमें जो टोटल जल है वो zero point zero zero nine percent के करीब में, और जो नमकीन झीलें हैं, नमकीन झीलों में भी समान है zero point zero zero nine percent. Okay, तो आप देख सकते हैं जो लवणीय झील और अलवणीय झील हैं उनमें लगभग में समान मात्रा में जल पाया जाता है। ओके, अब देखिए यहाँ पर जो यहाँ पर एक क्वेश्चन काफ़ी लोग गलत कर देते हैं क्योंकि वायुमंडल और नदियाँ, ओके, तो लोग सोचते हैं नदियों में ज़्यादा जल होगा, वायुमंडल में कम होगा, लेकिन वायुमंडल में ज़्यादा जल है नदियों की अपेक्षा। इस बात को आपको विशेष ध्यान रखना है, इसको गलत नहीं करना है। ओके, तो वायुमंडल में ज़्यादा जल पाया जाता है नदियों की अपेक्षा। अब देखिए जो वायुमंडल है उसमें पाया जाता है zero point zero zero one nine percent और जो नदियाँ हैं उनमें zero point zero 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 one percent. Okay, तो अगर आप इनको जोड़ेंगे टोटल तो सौ परसेंट के करीब में आपको मिल जाएगा। अब देखिए अगर यहाँ पर लवणता की बात आती है तो लवणता किसे कहेंगे, तो यहाँ पर बताया गया कि लवणता क्या है, तो एक हज़ार ग्राम में, अब देखिए इस बात को विशेष ध्यान रखिए, एक हज़ार ग्राम में मौजूद नमक की मात्रा ही लवणता है। ओके, अब इसमें बताया गया है अगर हम लवणता इतनी है तो महासागरों की जो औसत लवणता है एवरेज, तो वो कितनी है, पैंतीस प्रति एक हज़ार ग्राम। यानी कि यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर एक बात और यहाँ पर ऐड कर देता हूँ, अगर आपने परसेंटेज का इस तरह से सिंबल देखा होगा तो इसमें से एक ऐसे और यहाँ पर एक ऐसा लगा दीजिए तो ये लवणता का सिंबल हो जाता है। ओके, तो अगर महासागरों की एवरेज लवणता की बात की जाए तो वो कितनी है, पैंतीस है। लेकिन सबसे अधिक कौन से सागर में पाई जाती है तो वो मृत सागर है जो इसराइल में, यहाँ पर देखिए नोट करके इसमें दिखाया गया है, जो इसराइल के मृत सागर है उसमें 340 ग्राम प्रति लीटर लवणता होती है, तो सबसे ज़्यादा है। इसीलिए इसकी डेंसिटी इतनी ज़्यादा है दोस्तों कि अगर आप इसमें जाएंगे तो आप डूबेंगे नहीं, आप इसमें तैरते रहेंगे, आप इसमें डूबेंगे नहीं क्योंकि इसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा है। अब देखिए हम लोग नीचे चलते हैं, इसमें आप देखिए ज़्यादा कुछ नहीं बताया गया। अब नीचे जो टॉपिक आता है जो महासागरीय परिसंचरण, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, अब हम लोग इसकी बात करते हैं। अगर हम महासागरीय परिसंचरण की बात करें तो ये क्या है, अगर आप लोगों ने तालाब या झीलों में अगर जल देखा होगा दोस्तों तो उसमें लग सामान्यतः वो शांत रहता है, यानी कि वो रोटेट नहीं करता है। लेकिन जो महासागरीय जल है दोस्तों, महासागरों का जल वो स्थिर नहीं रहता है, वो हमेशा गतिमान है, यानी कि वो हमेशा रोटेट करता रहता है। ओके,
एक जगह से दूसरी जगह। अगर आप लोग समुद्र के किनारे गए होंगे तो आपने देखा होगा कि तट की ओर जो तरंगे हैं वो आती रहती हैं और जाती भी रहती हैं। तो वो इसी कारण होता है क्योंकि जो महासागरीय जल है वो गतिमान अवस्था में है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ और बताई गई है, जो जल है दोस्तों 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है, तो ऐसी चीज़ों को ध्यान रख लेना है। तो यहाँ पर अब बात आती है जो जल है दोस्तों वो रोटेट क्यों कर रहा है महासागरों का, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो इसमें बताया गया है दोस्तों कि जो तरंगे हैं और ज्वार भाटा है और जो जल धाराएँ हैं ये सभी मिलकर के महासागरीय जल है उसमें गति प्रदान करती हैं। ओके, <clears throat> इन्हीं के कारण गति आती है। अब हम देखते हैं वन बाई वन इनको। तो सबसे पहले इसमें दिया रखा है तरंग के बारे में। अब आखिर तरंग क्या है, तो इसमें देखिए काफ़ी सिंपल डेफिनेशन दी रखी है यहाँ पर कि महासागरीय, जब महासागरीय सतह पर जल लगातार ऊपर उठता है और नीचे गिरता है। ओके, इस बात को विशेष ध्यान रखना है कि महासागरीय सतह पर जब जल ऊपर नीचे गिरता रहता है तो इन्हें ही तरंगे कहते हैं। ओके, तो आप इसको ये देख सकते हैं। आप देखिए यहाँ पर बताया गया है जब समुद्री सतह पर पवन बहती है तब तरंगे उत्पन्न होती हैं। ओके, अब जितनी ही तेज पवन बहती है तरंगे उतनी ही बड़ी होती हैं। अब देखिए यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, सुनामी। अब सुनामी किससे कहते हैं, तो जो तरंगों का बड़ा रूप होता है तो उसी को सुनामी का रूप दिया गया है। ओके, उसी को सुनामी बोला गया है। अब देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सुनामी का अर्थ तो इसका मतलब क्या होता है। अब देखिए मैं सुनामी कैसे उत्पन्न होती है ये बता देता हूँ। अब देखिए पहले आपको समझना पड़ेगा कि तरंगे कैसे उत्पन्न होती हैं। तो तरंगे सामान्यतः दो प्रकार से ही उत्पन्न होती हैं। नंबर एक, वायु के द्वारा। जब पवन तेजी से चलेगी, जैसे कि इस देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं, जब जो जलीय सतह है उसके ऊपर वायु तेजी से चलेगी तब वो क्या करेगी, जल की सतह से घर्षण करेगी। जब घर्षण कर-, करेगी दोस्तों तो उसमें गति प्रदान कर देगी। ओके, तो जल होगा वो लहर के रूप में चलने लगेगा। या फिर दोस्तों जो जलीय सतह के पास में महासागरीय सतह है वहाँ पर अगर भूकंप आ जाए, ओके, अगर ये भूकंप आ जाए तो क्या होगा, जब ये भूकंप आएगा दोस्तों तो भूकंप के कारण यहाँ पर जो भूकंपीय तरंगे उत्पन्न होंगी। जब ये भूकंपीय तरंगे उत्पन्न होंगी और ये भी सतह के ऊपर जब चलेंगी तो साथ में बहुत बड़ी मात्रा में जल को विस्थापित करेंगी एक जगह से दूसरी जगह पर। ओके, अब ये बहुत बड़ी मात्रा में जल को विस्थापित करती हैं, इसी कारण जो तरंगे होती हैं वो बहुत बहुत ही भयानक रूप ले लेती हैं। ओके, तो इन्हीं को सुनामी का नाम दिया गया है। ओके, अब यहाँ पर बताया गया जो सुनामी है वो 15 मीटर तक ऊंची हो सकती है। 15 मीटर दोस्तों बहुत होता है, यानी कि कई मंजिल के बराबर 15 मीटर होता है। तो आप समझ सकते हैं ये कितनी भयानक होती होंगी। ओके,
अब इसी तरह बताया गया कि 2014 में हमारे जो भारत में एक सुनामी आई थी जिसने बहुत ज़्यादा तबाही मचाई थी और इंदिरा पॉइंट और कई सारे जो द्वीप थे वो डूब गए थे और जो हमारा जो पूर्वी तटवर्ती क्षेत्र है दोस्तों उसको भी काफ़ी ज़्यादा क्षति पहुंचाई थी। अब यहाँ पर दूसरा आता है ज्वार भाटा, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ज्वार भाटा की हम बात करते हैं, आखिर ये ज्वार भाटा कैसे उत्पन्न होता है और कितनी बार उत्पन्न होता है। तो इसमें सबसे पहले ज्वार की बात करते हैं। तो ज्वार क्या है दोस्तों, जब जल होता है, जब वो ऊपर उठता है या फिर आप बोल सकते हैं कि ये तट की ओर आता है। ओके, जब तट की ओर आता है तब इसी को ज्वार बोलते हैं। तो ज्वार किसे कहते हैं, जल या ऊपर उठता है, या आप इस तरह से बोल सकते हैं जो सागरीय जल है वो तट की ओर आता है तो इसी के लिए ज्वार बोलते हैं। तो भाटा किसे बोलेंगे, तो इसका अपोजिट कर दीजिए दोस्तों। ओके, जब जल है दोस्तों वो नीचे गिरता है या फिर आप बोल सकते हैं तट से दूर जाता है। ओके, तो इसको क्या बोलेंगे, भाटा बोलेंगे। तो ज्वार है उसका अपोजिट भाटा है। तो ज्वार होता है उसमें क्या होता है, तट के अधिक अंदर तक जल प्रवेश कर जाता है। और भाटा क्या होता है, भाटे में होता है दोस्तों जल होता है वो तट से दूर चला जाता है। ओके, अब ये सामान्यतः दिन में दो बार ज्वार और दो बार भाटा आता है। ओके, इसका ये नियम है। लेकिन आप आगे जब और NCERT पढ़ेंगे तो उसमें आपको एक्सेप्शन भी देखने को मिलेंगे, कहीं पर एक बार आता है, कहीं पर दो बार से भी ज़्यादा बार आता है। ओके, और जो ज्वार भाटा होते हैं ये हमेशा एक जैसे नहीं आते हैं, इनका स्वरूप कम ज़्यादा होता रहता है। यानी कि कभी कभार बड़े ज्वार आते हैं, कभी कभार छोटे आते हैं। आखिर एक ऐसा होता है कभी कभार बड़े आते हैं, कभी कभार छोटे आते हैं। तो इसको जानने से पहले आपको पता होना चाहिए कि ज्वार भाटा कैसे उत्पन्न होता है। अगर आप लोग ये समझ गए कि ज्वार भाटा कैसे उत्पन्न होता है, फिर आप लोग ये भी समझ जाएंगे कि जो समान ज्वार होते हैं उनसे बड़े छोटे ज्वार कैसे उत्पन्न होते हैं। ओके, तो सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा कोई भी कार्य होता है। ओके, मैंने आपको पहले भी अप्रोच दिया था, जब ज्वार भाटा उत्पन्न होता है तो इसके लिए भी कोई ना कोई तो बल कार्य कर रहा होगा ना, क्योंकि बिना बल के तो जो पानी है वो विस्थापित नहीं हो सकता है। तो आखिर ये कौन सा बल होगा, तो ये आकर्षण बल है जिसके कारण ये पानी है दोस्तों वो ऊपर नीचे होता है। ओके, तो ये आकर्षण बल है। आखिर ये आकर्षण बल कहाँ से लगता है, तो ये दो पिंडों से लगता है। नंबर एक जो सूरज है हमारा सन है, और दूसरा जो हमारा चंद्रमा है। इन दोनों के जो इन दोनों आकाशीय पिंडों के सम्मिलित आकर्षण बल के कारण जो पृथ्वी है उस पर ज्वार भाटा की उत्पत्ति होती है। ओके, तो आप लोग समझ गए होंगे जो सूरज है और चंद्रमा है इन दोनों के सम्मिलित प्रभाव से पृथ्वी पर ज्वार भाटा की उत्पत्ति होती है। अब आखिर आपको यहाँ पर एक अप्रोच ध्यान रखना है कि आकर्षण बल है तो आकर्षण बल किसका ज़्यादा होगा, तो मैंने आपको पहले भी बताया था सिक्स क्लास की NCERT में कि जो पिंड बड़ा होगा उसकी आकर्षण शक्ति ज़्यादा होगी। ओके, तो इसकी आकर्षण शक्ति ज़्यादा होगी किसकी अपेक्षा, चंद्रमा की अपेक्षा, यानी कि चंद्रमा की जो आकर्षण शक्ति है वो कम होगी। तो यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, जो सूरज है उससे उससे बड़े ज्वार उत्पन्न होने चाहिए। जिस तरफ सूरज के फोर्स लगेगा उस तरफ तो बड़ा ज्वार उत्पन्न होना चाहिए, और जिस तरफ चंद्रमा है उस तरफ ज्वार हो वो छोटा उत्पन्न होना चाहिए। लेकिन सामान्यतः ऐसा नहीं होता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों इसकी जो आकर्षण शक्ति है वो तो ज़्यादा है। देखिए आप क्वेश्चन को अच्छे से सुनिएगा तभी आप सही कर पाएंगे। अगर पूछा जाए सूरज की आकर्षण शक्ति ज़्यादा है तो यस, इसकी आकर्षण शक्ति ज़्यादा है, लेकिन पृथ्वी पर इसका प्रभाव कम पड़ता है। क्यों? अब देखिए ये भी मैं आपको समझा देता हूँ इसका पृथ्वी पर प्रभाव कम क्यों पड़ता है। क्योंकि दोस्तों अब आप लोग जानते हैं, हमने पहले भी पढ़ा था कि सूर्य से पृथ्वी की दूरी है वो कितनी है, वो पंद्रह करोड़ किलोमीटर है। ओके, और जो चंद्रमा से पृथ्वी की दूरी है वो सिर्फ लगभग में चार लाख, या फिर मैं एग्जैक्ट बताऊं तो तीन लाख चौरासी हज़ार, तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर है। ओके, अब देखिए ये कितनी है, लगभग में चार लाख। ओके, अब ये देखिए यहाँ पर कितनी है, पंद्रह करोड़, तो ये कई गुना ज़्यादा है। इसी वजह से दूरी ज़्यादा होने के कारण जो सूरज की जो आकर्षण शक्ति है वो पृथ्वी तक कम हो जाती है, लेकिन चंद्रमा की ज़्यादा रहती है। इसीलिए जिधर चंद्रमा होता है उधर बड़े ज्वार उत्पन्न होते हैं। ओके, और जिधर सूरज होता है उधर छोटे ज्वार उत्पन्न होते हैं। लेकिन यहाँ पर ही बात ख़त्म नहीं होती है, अब दूसरी भी बात आती है दोस्तों। तो पहला तो आपको समझ में आ गया होगा कि अगर पूछा जाए कि आकर्षण शक्ति किसकी ज़्यादा होगी तो सूरज की होगी, लेकिन इसका प्रभाव पृथ्वी पर कम होता है। और इसीलिए पूछा जाता है कि दोस्तों जो ज्वार भाटा है वो कौन ज़्यादा ज़्यादा प्रभाव डालता है ज्वार भाटा के लिए, तो ज़्यादा प्रभाव कौन डालेगा, वो चंद्रमा प्रभाव ज़्यादा डालेगा, क्योंकि इसकी आकर्षण शक्ति तो कम है लेकिन इसका पृथ्वी पर जो प्रभाव होता है, इस बात को विशेष ध्यान रखिए, जो प्रभाव होता है वो पृथ्वी पर ज़्यादा होता है, लेकिन इसकी जो आकर्षण शक्ति ज़्यादा है लेकिन इसका पृथ्वी पर जो प्रभाव है दोस्तों वो कम होगा। प्रभाव कम क्यों होगा ये बात आप समझ गए होंगे, क्योंकि ये दूरी ज़्यादा है। ओके, अब अब देखिए मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ दिखाता हूँ जिससे आपकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब देखिए यहाँ पर एक सूरज है, एक चंद्रमा है। ओके, अब ये पृथ्वी है और इसके जो यहाँ पर वाइट वाइट ये दिखाया गया है, ये मान लेते हैं जल है। ओके, ये महासागर है। अब देखिए जो सबसे पहले हम देखते हैं सूरज है, इसने फोर्स लगाया, मान लेते हैं इसने एक्स फोर्स लगाया। ओके, और चंद्रमा है, इसने बाई अमाउंट में फोर्स लगाया। अब ये दोनों मिलके फोर्स लगाएंगे तो ज़्यादा लगाएंगे ना। अब एक बात आप समझ लीजिए, जैसे कि एक है दोस्तों ये पोल है। ओके, अब इस पे रस्सी आपने बांधी, ये रस्सी इस तरह से आ रही है। अब इसमें एक लोग खींच रहा है पहले, तब क्या करेगा दोस्तों, ये एक लोग खींच रहा है तो इसमें कम खींचेगा ना, लेकिन अब इसमें एक लोग और आ गया, अब ये दो लोग मिल करके रस्सी खींच रहे हैं तो ज़्यादा तेज़ खींच पाएंगे ना, ज़्यादा फोर्स लगेगा। तो इसी तरह आप सोचिए सूरज भी इस तरफ खींच रहे हैं ओके, और चंद्रमा भी इसी तरफ आकर्षण बल लगा रहे हैं, तो दोनों का आकर्षण बल लगा करके प्लस हो जाएगा ना, तो ज़्यादा होगा। अब देखिए यहाँ पर, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो जल है वाइट कलर का, ये देखिए यहाँ पर कुछ उठा हुआ है। ओके, तो जो उठा हुआ भाग है इसी के लिए क्या बोलते हैं दोस्तों, ज्वार बोलते हैं। ओके, अब यहाँ पर देखिए जो ऊपर वाला साइड है यहाँ पर आपको कम जल दिख रहा है ना दोस्तों, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला रीजन है, देखिए यहाँ पर जो जल है यहाँ पर कम है, तो यहाँ पर क्या उत्पन्न होगा, यहाँ पर भाटा उत्पन्न होगा। ओके, तो यानी कि ज्वार भाटा एक साथ उत्पन्न होते हैं। ओके, तो यहाँ पर भाटा होगा और यहाँ पर भी भाटा होगा। तो ज्वार भाटा पृथ्वी पर एक साथ उत्पन्न होते हैं, लेकिन एक स्थान पर एक साथ ज्वार भाटा नहीं आते हैं दोस्तों। ओके, अब आप सोच रहे होंगे इधर तो ये आकर्षण बल लग रहा है इन दोनों के द्वारा, तो यहाँ पर ये ज्वार उत्पन्न हो रहा है, ये तो समझ में आ रहा है, लेकिन इस तरफ ज्वार उत्पन्न क्यों हो रहा है? इधर तो कोई भी ऐसा पिंड नहीं है जो आकर्षण बल लगाता हो जिससे ये पानी इधर ज़्यादा दिख रहा है, तो इस तरफ ज्वार कैसे आ गया? तो आपके मन में ये डाउट आ सकता है ना दोस्तों, तो ये भी मैं क्लियर कर देता हूँ। जब दोस्तों कोई भी चीज़ इस तरफ जब अपना बल लगाती है, आकर्षण बल लगाती है, तो पृथ्वी भी अपने आप को संतुलित करती है। जब ये संतुलित करती है तो ये अपना भी बल लगाती है और इसको संतुलित करने के लिए इससे विपरीत दिशा में फोर्स लगाती है। जब विपरीत दिशा में फोर्स लगाती है तो इसी कारण इस तरफ भी देखिए जल ऊपर उठ जाता है और इधर भी ज्वार उत्पन्न होता है। ओके, अब देखिए इसीलिए यहाँ पर बेहद ज्वार उत्पन्न होता है, क्योंकि यहाँ जो सूरज और चंद्रमा है वो दोनों एक दिशा में फोर्स लगा रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर बड़े ज्वार उत्पन्न होते हैं, इसीलिए इसे बेहद ज्वार कहते हैं। और दूसरी कंडीशन देखते हैं। पहली कंडीशन तो हमने देख ली कि इस वाली कंडीशन में बेहद ज्वार उत्पन्न हुआ, लेकिन इस कंडीशन में कैसे हुआ, इसमें भी देखिए सेम कंडीशन है। ओके, इधर देखिए सूरज ने फोर्स लगाया, जब सूरज ने फोर्स लगाया तो यहाँ पर ज्वार उत्पन्न हुआ। ओके, क्या उत्पन्न हुआ, ज्वार उत्पन्न हुआ। इधर चंद्रमा ने लगाया तो इधर भी ज्वार उत्पन्न हुआ। ओके, तो आपको लग रहा होगा कि इस तरफ तो बड़ा ज्वार उत्पन्न होना चाहिए, इस तरफ कम होना चाहिए, लेकिन दोस्तों मैंने आपको अभी एक बात बताई थी कि पृथ्वी अपने आप को संतुलित करने के लिए भी तो फोर्स लगाती है। तो एक एक करके देखिए फिर आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले हम देखते हैं चंद्रमा का। ओके, तो चंद्रमा ने इस तरफ फोर्स लगाया। जब चंद्रमा ने फोर्स लगाया, मान लेते हैं बाई अमाउंट में, तो पृथ्वी ने भी अपने आप को संतुलित करने के लिए इधर विपरीत दिशा में बाई अमाउंट में फोर्स लगाया। ओके, विपरीत दिशा में लगाया, तब क्या हुआ, इधर भी जो जल था वो ऊपर उठा, इधर भी उठा। ओके, अब देखिए, अब मैं आपको रेड कलर से दूसरे कलर से ये दिखाता हूँ।
जब चंद्र, जो सूरज है इसने भी अब फोर्स लगाया इस तरफ, ओके, तो जल क्या हुआ, थोड़ा सा और इधर आ गया, ओके। तो जो सूरज है इसने एक्स अमाउंट में फोर्स लगाया, तो इस दिशा में कितना फोर्स लग रहा है, एक्स प्लस वाई लग रहा है ना दोस्तों। अब इधर भी देखिए, इधर देखिए अभी चंद्रमा को तो लग ही रहा है, साथ में क्या होगा, जो सूरज है, सूरज ने इस पृथ्वी पर फोर्स लगाया तो इसको भी तो संतुलित करने के लिए पृथ्वी फिर से फोर्स लगाएगी ना, तो कितने अमाउंट में लगाएगी, वो एक्स अमाउंट में लगाएगी इसको संतुलित करने के लिए। तो इधर और इधर का जो फोर्स है वो बराबर हो गया ना दोस्तों, इसीलिए इधर ज्वार बराबर आते हैं। अब आपको ये बात समझ में आ गई होगी, क्योंकि पृथ्वी है वो संतुलन के लिए भी अपना विपरीत बल लगाती है अपने आप को संतुलित करने के लिए, ओके। तो इन दोनों कंडीशन में क्या होता है, बड़े ज्वार आते हैं जब जो सूरज, चंद्रमा और पृथ्वी होते हैं वो 180 डिग्री का एंगल बनाते हैं। देखिए 180 डिग्री का जब एंगल बनाते हैं तब बड़े ज्वार आते हैं। लेकिन यहाँ पर आप देखिए इसकी विपरीत एक कंडीशन है, जब सूरज, पृथ्वी और चंद्रमा होते हैं ये 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं 90 डिग्री का एंगल बनना है। इसी तरह अगर नीचे भी, इसमें एक ही दिखाया गया है लेकिन दो कंडीशन बन सकती हैं। इसी तरह अगर चंद्रमा यहाँ पर हो, जब चंद्रमा यहाँ पर होगा तो यहाँ पर भी तो ये इस तरह से 90 डिग्री का बन सकता है ना दोस्तों। जब 90 डिग्री का कोण बनाते हैं तब इस कंडीशन में क्या होता है, लघु ज्वार आते हैं, यानी कि छोटे ज्वार आते हैं। अब छोटे ज्वार कैसे आते हैं वो भी मैं आपको समझाता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर लेते हैं कि चंद्रमा ने ऐसे फोर्स लगाया, ओके। जब चंद्रमा ने फोर्स लगाया तब यहाँ पर क्या हुआ, ज्वार उत्पन्न हुआ, ओके। अब चंद्रमा ने कितना फोर्स लगाया, मान लेते हैं बाई अमाउंट में फोर्स लगाया। यहाँ पर किस अमाउंट में लगाया, बाई अमाउंट में लगाया। अब पृथ्वी इसको संतुलित करने के लिए भी तो फोर्स लगाएगी, तो वो भी बाई अमाउंट में इस विपरीत दिशा में फोर्स लगाएगी, ओके। तब यहाँ भी क्या होगा दोस्तों, ज्वार उत्पन्न होगा। क्या उत्पन्न होगा दोस्तों, ज्वार उत्पन्न होगा। अब देखिए, और फ्रेंड्स जो वनस्पतियाँ होती हैं उन पर तापमान और वर्षा का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। तापमान और वर्षा ही होती है वो समानता निर्धारित करती है कि कहाँ पर किस तरह की वनस्पति पाई जाएगी। और इसमें बताया गया जो वनस्पतियाँ होती हैं वो मुख्यतः तीन श्रेणियों में उनको बांट के देख सकते हैं। नंबर एक वन, जहाँ पर उपयुक्त मतलब समान तापमान और ज़्यादा आपको वर्षा देखने को मिलेगी, वहाँ पर आपको किस तरह की वनस्पति देखने को मिलेगी, वहाँ पर वृक्ष देखने को मिलेंगे, ओके, वन देखने को मिलेंगे। और जहाँ पर तापमान अधिक रहता है और वर्षा कम होगी, ओके, तो वहाँ पर आपको घास के मैदान देखने को मिलेंगे। जहाँ पर तापमान कम हो लेकिन वर्षा कम हो, फिर भी वहाँ पर आपको घास के मैदान देखने को मिल सकते हैं। तो वर्षा डिपेंड करती है। इसी तरह तापमान कम या ज़्यादा हो लेकिन वर्षा एकदम यानी कि 25 सेंटीमीटर से कम हो समानता, तब वहाँ पर कटीली वनस्पति आपको देखने को मिलेगी। अब देखिए मैं यहाँ पर एक और अप्रोच यहाँ पर आपको बता देता हूँ। जैसे जो यहाँ पर तापमान देख रहे हैं, अगर तापमान ज़्यादा है, ओके, तब जो भी वनस्पति होगी उसकी लकड़ी कठोर होगी, ओके, क्या होगी, कठोर होगी। लेकिन तापमान कम है, दूसरी कंडीशन क्या है, तापमान कम है तो जितना तापमान कम होगा उतनी जो लकड़ी होगी वो मुलायम होती जाएगी, ओके।
इसीलिए आप जीरो डिग्री जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है वहाँ पर आप देखेंगे जीरो डिग्री से लेकर के आपको देखने को मिलेगा तेईस चौबीस डिग्री के, के आसपास। ओके, यहाँ पर आपको कठोर प्रकार की आपको वनस्पति देखने को मिलेगी। और अगर आप ध्रुवीय क्षेत्र की ओर जाएंगे फिर या फिर आप ऊंचाई पे जाएंगे पर्वतों पर, वहाँ पर आपको मुलायम वृक्ष देखने को मिलेंगे। ओके, इसी तरह घास भी होती है, जहाँ पर तापमान दोस्तों मैंने यहाँ पर बताया ना दोस्तों, तापमान जहाँ पर ज़्यादा होगा वहाँ पर जो घास होगी वो बहुत ही कठोर होगी, लेकिन जहाँ पर तापमान कम होगा वहाँ पर मुलायम घास देखने को मिलेगी। ओके, तो तापमान कम होगा वहाँ पर घास होती है वो काफ़ी अच्छी होती है, काफ़ी पौष्टिक होती है और काफ़ी मुलायम होती है, जो जानवरों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। ओके, इसी तरह यहाँ पर भी आप देख सकते हैं जो तापमान कम ज़्यादा होगा तो इसी तरह यहाँ भी देखने को मिलेगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसमें बताया गया देखिए घास के मैदान और कटीले झाड़ियाँ कहाँ पर पाई जाएंगी वो सभी यहाँ पर बताई हैं जो मैंने अभी बताया। अब देखिए जो फॉरेस्ट है उसे भी कई भागों में बांट करके हम देख सकते हैं। नंबर वन पर इसमें दिया रखा है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, यानी जो एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं उनके बारे में बताया गया है। अब देखिए यहाँ पर देखिए पहले की पॉइंट देखिए, यहाँ पर पहले क्या रखा है उष्णकटिबंधीय, यानी कि यहाँ पर उष्णकटिबंधीय है तो यहाँ पर तापमान अधिक रहेगा। ओके, और सदाबहार वन है यानी कि यहाँ पर बारिश अधिक होगी, यानी कि वर्ष भर यहाँ पर आपको बारिश देखने को मिलेगी, 250 सेंटीमीटर से अधिक बारिश देखने को मिलेगी। और यहाँ पर जो, जो भी यहाँ पर जो वनस्पति है दोस्तों वो इसलिए सदाबहार है क्योंकि यहाँ का जो मौसम है वो कभी भी शुष्क नहीं होता है। ओके, तो बारिश ज़्यादा होगी। और मैंने आपको अभी एक कॉन्सेप्ट समझाया था, उसी से आप देखिए सारा कुछ इसमें देख लेंगे, आपको कुछ भी रटने की ज़रूरत नहीं है, केवल आपको नाम देखने होंगे कि कौन कौन सी वनस्पति यहाँ पर पाई जाती हैं बस। अब देखिए यहाँ पर नंबर वन तापमान अधिक है। जब तापमान अधिक है तो यहाँ पर किस तरह के वृक्ष पाए जाएंगे, कठोर प्रकार के। ओके, यहाँ पर कठोर वृक्ष पाए जाएंगे और बड़े बड़े वृक्ष होंगे। ओके, काफ़ी बड़े वृक्ष होंगे, ये काफ़ी ऊंचाई तक जाते होंगे। और यहाँ पर वर्षा अधिक हो रही है तो यहाँ पर क्या पाए जाएंगे दोस्तों, वन पाए जाएंगे, यानी कि यहाँ पर आपको घास देखने को नहीं मिलेगी, कटी कटीली जो कटीली झाड़ियाँ होती हैं वो देखने को नहीं मिलेंगे, केवल यहाँ पर आपको वृक्ष यानी कि वन देखने को मिलेंगे, वो भी बड़े बड़े और जो काफ़ी कठोर होंगे, मुलायम नहीं होंगे दोस्तों। तो यही चीज़ इसमें बताई गई है, मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया, उसी से आपको सब कुछ हो जाएगा। अब देखिए इसमें केवल एक एक्स्ट्रा बात ये जोड़ दी है कि जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पर कौन कौन से वृक्ष पाए जाते हैं, जैसे रोजवुड, अबनूस और यहाँ पर महोगनी। ओके, ये बहुत सारे यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको मिलते भी जाएंगे आगे आगे जैसे पढ़ेंगे। अब देखिए यहाँ पर एक ये दिया रखा है नोटिस, हम पढ़ सकते हैं। जैसे इसमें बताया जो ब्राज़ील है दोस्तों, उसमें उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है, वो इतने ज़्यादा विशाल हैं कि उन्हें पृथ्वी की फेफड़े की तरह प्रतीत होते हैं, उन्हें पृथ्वी के फेफड़े बोले जाते हैं। ओके, अब यहाँ पर जो उष्णकटिबंधीय वन है इनमें एनाकोंडा है दोस्तों, वो विश्व का सबसे बड़ा सांप है, जो इसमें बताया गया कि जो एक जो दोस्तों मगरमच्छ होता है उसको भी मार करके खा जाता है। ओके, अब दूसरा आता है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। अब देखिए यहाँ पर दो की पॉइंट है, एक उष्णकटिबंधीय और पर्णपाती। तो उष्णकटिबंधीय का मतलब है कि यहाँ पर तापमान अधिक होता होगा और पर्णपाती का मतलब है कि यहाँ पर जो वर्षा है वो कम होती होगी। ओके, जो सदाबहार वन है उससे वर्षा कम होती होगी और एक मौसम साल में एक ऐसा मौसम आता होगा कि वो मौसम शुष्क हो जाता होगा। ओके, शुष्क मतलब वहाँ पर आर्द्रता कम हो जाती होगी। ओके, तो यहाँ भी बारिश अधिक होगी लेकिन उसकी अपेक्षा कम होगी और प्लस यहाँ पर तापमान यहाँ भी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा, लेकिन उतना ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा जो आपने वहाँ पर देखा होगा। अब देखिए यहाँ पर क्या विशेष बात है, यहाँ भी बारिश अधिक हो रही है तो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, यहाँ भी आपको वन देखने को मिलेंगे, यानी वृक्ष देखने को मिलेंगे जो काफ़ी विशाल होंगे, बड़े बड़े होंगे। लेकिन यहाँ पर जो तापमान है दोस्तों, तापमान यहाँ पर अधिक है, तापमान अधिक है लेकिन उससे कम है, तो यहाँ पर कठोर प्रकार की आपको लकड़ियाँ देखने को मिलेंगी, लेकिन जो सदाबहार वन है उनसे कम होंगी। ओके, उनसे कम कठोर होंगी। ओके, अब लेकिन यहाँ पर एक बात और है कि मौसम का, वर्ष का एक ऐसा मौसम आता है कि उस मौसम में शुष्कता होती है। ओके, तो इसी कारण जो पौधे होते हैं वो बाष्पोत्सर्जन काफ़ी करते हैं और जब शुष्क मौसम होगा तो बाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया होती है वो ज़्यादा हो जाती है। ओके, तो उसी प्रक्रिया को कम करने के लिए जो वाटर सेविंग के लिए ये वृक्ष होते हैं वो अपनी पत्तियां एक समय विशेष में झाड़ देते हैं, गिरा देते हैं सारी पत्तियां, जिससे बाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया है वो कम हो और पानी की ज़्यादा ज़रूरत ना पड़े। तो इसीलिए इसे पर्णपाती कहते हैं, क्योंकि जो अपने पर्ण यानी कि जो पत्तियां होती हैं उन्हें गिरा देते हैं, इसीलिए इन्हें पर्णपाती वन बोलते हैं। अब देखिए इनमें एग्जाम्पल दिया रखा है तो आप लोग देख सकते हैं और कौन-कौन सी चीज़ें पाई जाती हैं, जैसे कि यहाँ पर आपको बाघ, शेर, हाथी, गोल्डन लंगूर और बंदर देखने को मिलेंगे। और देखिए जो बंदर है दोस्तों वो उष्णकटिबंधीय जो वन पाए जाते हैं वहाँ पर आपको विशेषता, आपको समानता देखने को मिलेंगे। ओके, अब देखिए यहाँ पर दिए रखे हैं जो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनका उपयोग क्यों किया जाता है दोस्तों, किस लिए किया जाता है। इनका अधिकांशतः उपयोग फर्नीचर और ऐसी चीज़ों के लिए किया जाता है। और यहाँ पर कौन-कौन से वृक्ष पाए जाते हैं, जैसे साल हो गया, सागौन हो गया, नीम हो गया, शीशम हो गया। और जो भारत में अधिकांशतः वन पाए जाते हैं वो इसी तरह के पर्णपाती वन पाए जाते हैं, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। तभी आप लोगों ने देखा होगा होली के समय दोस्तों पेड़ अपनी पत्तियां गिरा देते हैं और जब होली का समय आता है उस वक्त वो नई पत्तियां पहनने लगते हैं, तो हम लोग कहते हैं पेड़ नए कपड़े पहनने हैं। ओके, तो आप लोग इससे समझ सकते हैं कि भारत में सामान्यतः उष्णकटिबंधीय जो पर्णपाती वन है वो पाए जाते हैं। लेकिन आपको भारत एक ऐसा देश है दोस्तों, यहाँ पर सभी तरह की आपको वनस्पति देखने को मिलेगी। जैसे कि हमारे हिमालय है, वहाँ पर आपको टुंडला प्रकार की तक देखने को मिलेगी, अभी आगे आएगी वो भी हम अभी देखते हैं। अब देखिए शीतोष्ण कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय सॉरी शीतोष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन। ओके, शीतोष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन है, ये क्या है? अब देखिए आपको सिर्फ नाम से ही आप देखिए बता सकते हैं, अगर किसी आपने इसके बारे में नहीं पढ़ा है फिर भी आप बता सकते हैं कैसे।
ये शीतोष्ण, यहाँ पर शीतोष्ण का मतलब यहाँ पर कम दोस्तों तापमान होगा, वो कम रहता होगा। ओके, तो यहाँ पर आप लिख लीजिए, देखिए मैं आपको कैसे कॉन्सेप्ट देता हूँ। देखिए शीतोष्ण है यहाँ पर, शीतोष्ण कटिबंधीय यानी कि यहाँ पर तापमान कम रहेगा। ओके, नंबर एक। सदाबहार है यानी कि यहाँ पर बारिश ज़्यादा होगी, वर्षा ज़्यादा होगी। ओके, अब देखिए यहाँ पर जब वर्षा ज़्यादा हो रही है दोस्तों, तब यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेंगे, वन ही देखने को मिलेंगे, यानी कि वृक्ष देखने को मिलेंगे। ये यहाँ पर भी बड़े बड़े प्रकार के वृक्ष होंगे, लेकिन जो उष्णकटिबंधीय है उतने बड़े नहीं होंगे, उनसे थोड़े छोटे होंगे। ओके, अब यहाँ पर तापमान कम है, तो मैंने क्या बताया था दोस्तों, जहाँ तापमान कम होता है वहाँ पर कठोर प्रकार की लकड़ी नहीं देखने को मिलेगी, बल्कि आपको मुलायम लकड़ी देखने को मिलेगी। ओके, तो यहाँ पर कैसी आपको लकड़ी मिलेगी, मुलायम प्रकार की, यानी कि जो वृक्ष होंगे ये थोड़े मुलायम होंगे। किसकी अपेक्षा, जो उष्णकटिबंधीय जो वन थे सदाबहार और पर्णपाती, उनकी अपेक्षा ये मुलायम होंगे। ओके, तो इसमें यही सेम बताया गया होगा और यही कॉन्सेप्ट आप दोनों कॉन्सेप्ट जो मैंने आपको बताए हैं ये याद रखिए, इसी से आपके सारे क्वेश्चन देखिए होते जाएंगे। केवल आपको एग्जाम्पल देखने हैं <clears throat> और दूसरा लोकेशन देखनी है कि कहाँ पर क्या प्रकार के पाए जाते हैं। लेकिन मैं आपको वो भी कॉन्सेप्ट बताऊंगा, इस NCERT में नहीं बताऊंगा कि वो कैसे याद रखने हैं कि कहाँ पर कौन से किस महाद्वीप पर किस भाग में क्या पाए जाते हैं। ओके, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, जब मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा एडवांस में तब उसमें बताऊंगा। ये भी आपको रटने की ज़रूरत नहीं कि किस महाद्वीप पर कौन से देश में कौन सी किस प्रकार की वनस्पति पाई जाती होगी। ओके, सिर्फ आपको नाम ध्यान रखने हैं। जैसे कि इसमें बताया गया है दोस्तों कि जैसे कि अमेरिका, दक्षिण चीन और पूर्वी जो ब्राज़ील है, यहाँ पर आपको इस तरह की जो वनस्पति है वो देखने को मिलेगी। और इसमें बताया दृढ़ और मुलायम दोनों प्रकार के वृक्ष पाए जाते हैं। देखिए मैंने जो बताया था ना दोस्तों वही है। ओके, अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं। इसमें बताया गया शीतोष्ण पर्णपाती वन। अब देखिए इसमें दो की पॉइंट आए हैं। अब देखिए नाम से ही आप बता देंगे, आप खुद बता देंगे, अब आपको इतना पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है। पहला क्या है शीतोष्ण, दूसरा पर्णपाती। शीतोष्ण का मतलब है कि यहाँ पर तापमान क्या होगा, कम होगा। इसीलिए दोस्तों मैं कहता हूँ ना कि आपको मैं अप्रोच सिखाऊंगा, मैं आपको पढ़ना सिखा रहा हूँ, केवल आपको सिखा रहा हूँ कि कैसे पढ़ाई करनी चाहिए, मैं आपको टीचिंग नहीं सिखा रहा हूँ दोस्तों। ओके, तो यहाँ पर देखिए दूसरा दिया रखा है शीतोष्ण। शीतोष्ण का मतलब होता है कि यहाँ पर तापमान कम रहता होगा, और पर्णपाती का मतलब है यानी कि वर्षा यहाँ पर कम होती होगी। ओके, यहाँ पर वर्षा कम होती होगी और पर्णपाती है तो यानी कि वर्ष का एक ऐसा मौसम होता होगा कि उस समय शुष्कता ज़्यादा होती होगी, यानी कि मौसम है वो शुष्क रहता होगा, आर्द्रता कम हो जाती होगी। अब देखिए इससे कैसे बनेगा, यहाँ पर वर्षा कम होती है। ओके, अब वर्षा कम होती है तब आप यहाँ पर देख सकते हैं, लेकिन इतनी कम नहीं होगी दोस्तों, आप ऐसा मत सोचिए कि यहाँ पर 100 सेंटीमीटर या उससे भी कम होगी। ओके, यहाँ पर होगी 150 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर के बीच में होगी। इसीलिए यहाँ पर वन तो होंगे, वृक्ष होंगे, लेकिन वो छोटे होंगे, छोटे होंगे और यहाँ पर तापमान भी कम है। जब यहाँ पर तापमान भी कम है तो ये मुलायम होंगे, ओके, मुलायम और दृढ़ दोनों प्रकार के होंगे, लेकिन मुलायम ज़्यादा देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर शुष्कता भी ज़्यादा है, मतलब एक समय वर्ष का एक मौसम ऐसा आता है कि उस समय शुष्कता बढ़ जाती है, तो उस समय जो वन होंगे वो अपनी पत्तियाँ गिरा देंगे, इसीलिए इसे पर्णपाती नाम दे दिया गया। ओके, शीतोष्ण कटिबंधीय वन किस प्रकार के होंगे, तो वो वन होंगे, उनकी लकड़ी अधिकांशतः मुलायम होगी, दृढ़ प्रकार की भी होगी लेकिन थोड़ी मुलायम होगी। ओके, और यहाँ पर शुष्कता ज़्यादा है, ये सॉरी ज़्यादा बार बार निकल जा रहा है दोस्तों, ज़्यादा नहीं, जो वर्ष का कुछ एक ऐसा मौसम आता है उस वक्त शुष्कता बढ़ जाती है, तो उस समय वो अपनी पत्तियाँ गिरा देते हैं। तो अब इनके भी, अब देखिए यहाँ पर तो ज्वार उत्पन्न हो गया, यहाँ भी ज्वार उत्पन्न हो गया। अब यहाँ पर तो भाटा उत्पन्न होना चाहिए, देखिए मैं येलो कलर से जो दिखा रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर जब भाटा उत्पन्न होता है दोस्तों, लेकिन क्या होता है, जो सूरज है ये भी थोड़ा फोर्स लगा देता है अपना। जब थोड़ा फोर्स लगा देता है तो जो भाटा होता है, यहाँ पर आप भाटा देखेंगे, जो भाटा होगा उसका क्या मतलब है, पानी नीचे की ओर होना चाहिए ना, तो नीचे की ओर होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर होता है, यानी कि जो भाटा होता है वो थोड़ा सा कम आता है। यहाँ पर जो भाटा वैसे गहरा आना चाहिए, लेकिन क्या होता है सूरज भी तो थोड़ा अपना फोर्स लगा रहा है। जब सूरज अपना थोड़ा फोर्स लगाता है तो जितना भाटा होता है उससे थोड़ा सा दोस्तों कम आता है। तो यहाँ पर इसीलिए अब देखिए जल है वो थोड़ा थोड़ा इधर उधर बढ़ गया, तो इसीलिए जो ज्वार होते हैं वो भी छोटे आते हैं और जो भाटा होते हैं वो भी छोटे आते हैं। तो इसीलिए आप जो 90 डिग्री वाला एंगल अगर बनाते हैं, ये तीनों ये तीनों पिंड हैं दोस्तों, अगर ये 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं तो लघु ज्वार आएंगे, और अगर ये तीनों पिंड 180 डिग्री का अगर एंगल बनाते हैं तब क्या आएंगे दोस्तों, बड़े ज्वार भाटा आएंगे, यानी कि बेहद ज्वार भाटा आएंगे। ओके, तो आप ये दोनों कंडीशन समझ गए होंगे कि ज्वार भाटा कैसे आते हैं और छोटे ज्वार और बड़े ज्वार कैसे आते हैं। ये देखिए मैंने काफ़ी अच्छे से समझा दिया, यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगा, लेकिन अब आपको नेक्स्ट वीडियो पढ़ेंगे तो उनमें मैं फास्ट तरीके से समझा दूंगा। इसीलिए कहते हैं दोस्तों वीडियो को स्किप ना करा करिए, क्योंकि अब जब मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा तो उसमें इतने अच्छे से नहीं समझाऊंगा। ओके, अब देखिए इसी तरह यहाँ पर जो महासागरीय जलधाराएँ हैं उनके बारे में बताया गया कि महासागरीय जलधाराएँ ये क्यों उत्पन्न होती हैं। तो महासागरीय जलधाराएँ के उत्पन्न होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। जो महासागरीय जलधाराएँ हैं वो तापमान, लवणता और जब जल के जल स्तर में वृद्धि होती है तो इनके कारण महासागरीय जलधाराएँ उत्पन्न होती हैं, और पवन के कारण भी महासागरीय जलधाराएँ उत्पन्न होती हैं। और ये क्या करती हैं दोस्तों, ये भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाती हैं और ये ताप का भी वितरण करती हैं और बहुत सारी चीज़ों का वितरण करती हैं, जैसे कि लवणता और ताप दोनों का वितरण करती हैं। अब देखिए यहाँ पर बहुत सारी जलधाराओं के बारे में बताया गया है। इसमें देखिए आपको ज़्यादा क्लियर नहीं दिखेगा, लेकिन जब मैं मैपिंग पढ़ाऊँगा हमारा दो तीन दिनों के बाद जब मैं आपको टास्क दूंगा तो उसमें जलधारा ही आने वाला है, तो इसको आप देख सकते हैं। अगर नहीं देखना चाहते तो आपको बाद में मैं अच्छे से क्लियर कर दूँगा, क्योंकि इसमें ठीक से दिख भी नहीं रहा है। ओके, तो आप ये वाले जो क्वेश्चन है ये लगाइए और इनको लगाने की कोशिश कीजिए, जो ऑब्जेक्टिव है इनको भी लगाने की कोशिश कीजिए। अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी होने जा रही है। अब इसमें बताया गया है जो सिक्स चैप्टर है इसमें प्राकृतिक वनस्पति और वन्यजीवों के बारे में बताया गया है, यानी कि जो प्राकृतिक वनस्पति है उनमें कौन कौन से वन्यजीव पाए जाते हैं उन।
और दोस्तों सेम इसमें यही दिया रखा होगा कि जो अपने एक मौसम विशेष में अपनी पत्तियाँ गिरा देते हैं और कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। अब देखिए कहाँ कहाँ पाए जाते हैं वो भी आप देख लीजिए। उत्तर पूर्वी अमेरिका है, वहाँ पर आपको इस तरह की वनस्पति देखने को मिलेगी। चीन हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, चिली हो गया और पश्चिमी यूरोप हो गया, यहाँ पर आपको इस तरह की वनस्पति देखने को मिलेगी। साथ में इसमें बताया गया ये अपनी पत्तियाँ शुष्क मौसम में झाड़ देते हैं। ओके, जो शुष्क मौसम होता है, वर्ष का एक ऐसा मौसम आता है जब शुष्कता ज़्यादा होती है तो ये अपनी पत्तियाँ गिर, गिरा देते हैं। और साथ में जो कौन-कौन से यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए आप बता सकते हैं, जैसे कि बांज हो गया, एस हो गया, बीज हो गया, इस तरह की आपको वनस्पतियाँ देखने को मिलेंगी जो छोटे होंगे वृक्ष और काफ़ी मुलायम इनकी लकड़ियाँ होंगी। ओके, तो इनका यूज़ करना काफ़ी सरल हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर जो जानवरों की बात करें कि कौन-कौन से जीव जंतु यहाँ पर पाए जाते हैं, तो आपको यहाँ पर सामान्यतः जो हिरन हो गया, लोमड़ी हो गया, भेड़िया हो गया और इस तरह के जो आम, आम जानवर हैं वो देखने को मिलेंगे। ओके, चलिए हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। इसमें बताया, अब देखिए इसमें भूमध्यसागरीय वनस्पति के बारे में बताया गया है। भूमध्यसागरीय वनस्पति होती है, ये समान वनस्पतियों से थोड़ा भिन्न होती है। देखिए यहाँ पर बताया भी गया जो भूमध्यसागरीय वृक्ष होते हैं वो शुष्क मौसम में, जो ग्रीष्म ऋतु में जब शुष्क मौसम होता है उस समय भी वो अपने आप को ढाल लेते हैं, क्योंकि उनकी जो छाल होती है दोस्तों वो काफ़ी मोटी होती है और उनकी पत्तियाँ भी ऐसी होती हैं जिससे बाष्पोत्सर्जन कम होता है। ओके, बाष्पोत्सर्जन को वो कम करने के लिए इस तरह का अपना ढांचा बना लेते हैं वृक्ष। उनकी छालें काफ़ी मोटी होती हैं, उनकी जो पत्तियाँ होती हैं वो भी काफ़ी मोटी होती हैं। और दोस्तों जो भूमध्यसागरीय प्रदेश है यहाँ पर फल की खेती ज़्यादा की जाती है, इसीलिए इसे विश्व का फलोद्यान भी कहते हैं। और दोस्तों इसको अगर हम बात करें कि भूमध्यसागरीय वनस्पति इसका नाम क्यों पड़ा, क्योंकि आप जब देखेंगे जो भूमध्य सागर है दोस्तों वहाँ पर इस तरह की वनस्पति आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी, इसीलिए इसका नाम ही भूमध्यसागरीय वनस्पति पड़ गया। ओके, अब देखिए भूमध्य सागर के आसपास जो भी देश हैं जैसे कि यूरोप, अफ्रीका, एशिया के भूमध्य सागर के समीप जो भी पाए जाते हैं, जो भी देश पाए जाते हैं, उनमें इस तरह की वनस्पति देखने को मिलेगी। और इस, इस प्रदेश के बाहर भी अगर इस तरह की वनस्पति देखने को मिलती है तो उसे भूमध्य सागरीय नाम दे दिया गया। जैसे कि संयुक्त राज्य अमेरिका की कैलिफोर्निया में आपको इस तरह की जो वनस्पति है वो भी देखने को मिलेगी। दक्षिण पश्चिम अफ्रीका है, वहाँ भी आपको इस तरह की वनस्पति देखने को मिलेगी। दक्षिण पश्चिम और दक्षिण अमेरिका, यहाँ भी आपको इस तरह की वनस्पति देखने को मिलेगी। और यहाँ पर नेक्स्ट दिया रखा है जो दक्षिण पश्चिम ऑस्ट्रेलिया, वहाँ भी आपको इस तरह की वनस्पति देखने को मिलेगी। अगर हम यहाँ पर आपको संतरा, अंजीर, जैतून और अंगूर इस तरह की खेती ज़्यादा देखने को मिलेगी। और अंगूर अंगूर की खेती ज़्यादा होने के कारण यहाँ पर वाइन इंडस्ट्री यानी कि जो लीकर इंडस्ट्री है वो काफ़ी ज़्यादा विकसित हुई है, यानी कि यहाँ पर दारू काफ़ी ज़्यादा बनाई जाती है दोस्तों। ओके, और ये वनस्पति है दोस्तों, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है और यहाँ पर खेती और इंडस्ट्री काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर इसीलिए डेवलप हुई। अब देखिए हम बात करते हैं नेक्स्ट शंकुधारी वन की। शंकुधारी वन होते हैं दोस्तों, ये कहाँ पर पाए जाते हैं? जहाँ पर तापमान कम होता है, नंबर एक। ओके, इस बात को विशेष ध्यान रखना है। शंकुधारी वन वहाँ पर पाए जाते हैं जहाँ पर तापमान कम होता है और वर्षा भी थोड़ी कम होती है। ओके, वर्षा भी कम होती है और या फिर जो ऊंचाई वाली क्षेत्र होती है वहाँ पर भी आपको तापमान कम मिल सकता है। ओके, इसीलिए जो शंकुधारी शंकु कैसा होता है, जो वृक्ष होता है दोस्तों वो कुछ इस तरह का दिखाई पड़ेगा। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलेंगे वृक्ष। ओके, यही शंकुधारी वन है। अब ये शंकुधारी वन है, ये दोस्तों आपको देखने को मिलेंगे हिमालय क्षेत्र में भी देखने को मिलेंगे, आप ध्रुवीय क्षेत्र में जाएंगे वहाँ भी देखने को मिलेंगे। और देखिए जो हमारा कॉन्सेप्ट है उससे भी हम मिला करके देखते हैं, यहाँ पर तापमान बहुत कम है तो यहाँ पर तापमान कम है इसीलिए यहाँ पर मुलायम वनस्पति देखने को मिलेगी। यहाँ पर कठोर नहीं होती है दोस्तों, केवल यहाँ पर आपको मुलायम देखने को मिलेगी। ओके, और बारिश कम होती है तो यहाँ पर वृक्ष भी आपको जो वृक्ष होंगे दोस्तों वो छोटे देखने को मिलेंगे। यहाँ पर वर्षा होती है थोड़ी कम होती है इसलिए यहाँ पर वृक्ष होंगे वो छोटे देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, अब देखिए हम आगे जाते हैं और इसमें बताया गया कि कौन कौन से आते हैं, जैसे चीड़ हो गया, देवदार हो गया, इस तरह के जो सभी वनस्पति यहाँ पर पाई जाती हैं। और साथ में यहाँ पर आपको लोमड़ी, मींग, ध्रुवीय भालू है, ये भी जो जानवर हैं वो जीव जंतु आपको देखने को मिलेंगे। और ये जो शंकुधारी वन होते हैं दोस्तों, इसका इंडस्ट्री में यानी कि आर्थिक महत्व बहुत ज़्यादा है, क्योंकि पैकेजिंग में इसका उपयोग बहुत किया जाता है, इसका फर्नीचर में बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है, क्योंकि ये लकड़ी हल्की होती है और इसको आप किसी भी रूप में बहुत आसानी से ढाल सकते हैं। इसीलिए पैकेजिंग में अगर आप लोगों ने देखा होगा कि कोई भी सामान आता है तो वो लकड़ी के जो दोस्तों बॉक्स बने होते हैं वो शंकुधारी वन होते हैं, उन्हीं के बने होते हैं, क्योंकि वो काफ़ी हल्के होते हैं और उन्हें आसानी से बनाया जा सकता है। ओके, अब देखिए हम घास की मैदान की बात करते हैं, जो घास स्थल होते हैं उनकी। तो घास स्थल है तो आप यहाँ पर एक बात समझ गए होंगे कि यहाँ पर बारिश कम होती होगी सौ सेंटीमीटर से। ओके, यहाँ पर बारिश कम होगी। ओके, अब घास स्थलों की बात करें तो इन्हें भी कई भागों में बांट करके आप देख सकते हैं। नंबर एक, उष्णकटिबंधीय घास के मैदान। अब उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है तो यहाँ पर क्या विशेष बात आती है, नंबर एक उष्णकटिबंधीय है तो यहाँ पर तापमान ज़्यादा होगा। ओके, और घास का मैदान है इसीलिए यहाँ पर वर्षा तो कम ही होगी दोस्तों, तभी तो घास जमी है, वरना वृक्ष होते, अगर बारिश ज़्यादा होती तो वृक्ष होते यहाँ पर, तो यहाँ पर वर्षा क्या होगी दोस्तों, कम होगी। वर्षा कम होने के कारण ही यहाँ पर घास के मैदान है दोस्तों। ओके, अब देखिए यहाँ पर जब यहाँ पर तापमान अधिक है तो यहाँ और घास है तो यहाँ पर घास कैसी होगी, कठोर होगी और थोड़ी बड़ी बड़ी होगी। ओके, यानी कि जो हार्ड होती है, जो हार्ड प्रकार की जो घास होगी वो आपको देखने को मिलेगी। और बारिश है दोस्तों वो भी पर्याप्त मात्रा में हो रही है, इसीलिए यहाँ पर जो घास होगी वो काफ़ी बड़ी बड़ी होगी। ओके, लंबी लंबी होगी। ओके, आप इस बात को विशेष ध्यान रखिए। अब देखिए यहाँ पर यही सेम बताया गया होगा कि तापमान यहाँ पर दोस्तों ज़्यादा है, आप समझ सकते हैं, तो यहाँ पर जो घास होगी वो कठोर होगी, बारिश कम हो रही है तो यानी कि यहाँ पर घास जमेगी और उसकी लंबाई थोड़ी ज़्यादा होगी। अब देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसकी ऊंचाई तीन से चार मीटर होती है, यानी कि बहुत ज़्यादा ऊंची होती है, तीन से चार मीटर काफ़ी होता है दोस्तों।
और इस तरह के जो घास के मैदान है दोस्तों, यहाँ पर आपको हाथी, जेवरा और क्या कहते हैं, जिराफ, हिरन और तेंदुआ जानवर आपको देखने को समानता मिलेंगे। अगर हम बात करें ये कहाँ पर ये पाई जाती है तो आपको देखने को मिलेगी अफ्रीका का जो सवाना घास स्थल है ना दोस्तों, जो अफ्रीका का सवाना घास स्थल है वो इसी प्रकार की घास से बना हुआ है। ओके, वो इसी प्रकार का घास का स्थल है। अब चलिए हम नेक्स्ट की ओर चलते हैं। पहला वाला हो गया उष्णकटिबंधीय घास स्थल और दूसरा क्या दिया रखा है, शीतोष्ण घास घास स्थल। अगर शीतोष्ण की बात आई तो यहाँ पर क्या है दोस्तों, उसमें तापमान ज़्यादा था। अब शीतोष्ण है, शीतोष्ण का मतलब क्या है, तापमान कम होगा यहाँ पर। अब घास स्थल है तो यहाँ पर जो वर्षा है वो भी क्या होगी, कम होगी। अब हम लोग अपना अप्रोच लगाते हैं तो हम लोगों को इतना कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं, हम ऐसे ही बता सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर तापमान कम है तो यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, मुलायम घास पैदा होगी, नंबर एक। यहाँ पर देखिए शीतोष्ण है तो तापमान कम होगा, तापमान कम होगा तो यहाँ पर मुलायम घास होगी। और वर्षा कम हो रही है तो यहाँ पर आप पता कर सकते हैं कि यहाँ पर घास पैदा होगी और उसकी हाइट भी थोड़ी कम होगी। ओके, अब इसी तरह कटीले झाड़ियों की बात करें, अगर कटीली झाड़ियों की बात करें दोस्तों ये कहाँ पर देखने को मिलेगी। अगर कटीलियों की बात करें तो सबसे पहले आपको समझ में एक बात आ गई है कि यहाँ पर जो तापमान होगा वो कम होगा या ज़्यादा होगा, यानी दो तरह से कटीली झाड़ियाँ उत्पन्न हो सकती हैं। नंबर एक, तापमान दोस्तों ज़्यादा होगा और प्लस वर्षा बहुत ही ज़्यादा कम होगी। ओके, वर्षा होगी वो बहुत ही ज़्यादा कम होगी, इसलिए मैं यहाँ पर तीन एरो लगा देता हूँ जिससे आपको अच्छे समझ में आ जाएगा कि वर्षा बहुत कम हो रही है, यानी कि 25 सेंटीमीटर से कम बारिश हो रही है। और दूसरी कंडीशन क्या है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर तापमान कम है प्लस वर्षा यहाँ भी कम हो रही है बहुत। ओके, बारिश यहाँ भी कम हो रही है बहुत। ओके, तो पहली वाली कंडीशन है यहाँ पर जो गर्म रेगिस्तान होते हैं, जैसे कि हमारा जो थार का मरुस्थल है वो इस तरह का है, और जो हमारा लद्दाख का मरुस्थल है, क्योंकि यहाँ पर तापमान कम है तो लद्दाख में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, तो वो ठंडा मरुस्थल है दोस्तों। वहाँ पर इस तरह की आपको वनस्पति देखने को मिलेगी जिसको टूंडला प्रकार की वनस्पति बोलते हैं। ओके, तो टूंडला प्रकार की वनस्पति कहाँ देखने को मिलेगी, जो ठंडे रेगिस्तान होते हैं वहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, और गर्म रेगिस्तान होते हैं वहाँ पर आपको कटीली झाड़ियाँ जो आपको देखने को मिलेंगी। वही सेम इसमें बताया गया है, आप देख सकते हैं, और ये टुंडला के बारे में भी बताया गया है। ओके, और यहाँ पर कौन-कौन से जानवर पाए जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं ये ठंडे प्रदेश के जानवर हैं, आप देख सकते हैं जैसे सील हो गया, ध्रुवीय भालू हो गया और ये बालरस हो गया। ओके, ये सब क्या है, ये ध्रुवीय क्षेत्र के जानवर हैं। और ध्रुवीय क्षेत्र पर काफ़ी ठंड होती है, वहाँ पर जो वृक्ष होते हैं, अब वहाँ पर ठंड ज़्यादा होती है तो यानी कि तापमान ध्रुवीय क्षेत्र का कम रहता है। ओके, और ध्रुवीय क्षेत्र पर बारिश भी कम होती है वर्षा भी कम है, तो आप जितना ध्रुव की ओर बढ़ेंगे तो बारिश कम होने के कारण वहाँ पर वनस्पति कम होती जाती है और साथ में तापमान कम है, तो यहाँ पर बहुत ही मुलायम प्रकार की आपको जो भी वनस्पति होगी देखने को मिलेगी। ओके, और जो लाइकेन है, ये देखिए यहाँ पर लाइकेन आ भी गया। जो लाइकेन है दोस्तों वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा, तो वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो टूंडला वनस्पति है वहाँ पर देखने को मिलेगा। ये काफ़ी सॉफ्ट एक घास होती है, इसको जानवर खाने के लिए आते हैं वहाँ पर और उनका फिर शिकार कर लिया जाता है। इन सभी लगाने की आप कोशिश करिए।